हेलो, नमस्ते, जय माता दी। मैं रूबी अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Mansi में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हमेशा मैं ये दुआ करूँगी माता रानी से कि आप सभी हमेशा स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, अपने बच्चों के साथ, अपने माँ बाप के साथ, अपनी फैमिली के साथ खूब अच्छे से रहें, क्योंकि ये जो जीवन है ना, इसका कोई भरोसा नहीं है। भगवान ने हमें जितने भी दिन के लिए भेजा है, जितनी भी हमारी ज़िंदगी है, जितने दिन भी हम यहाँ हैं, अपने फैमिली वालों के साथ, सबके साथ अच्छे से मिल के रहें, अच्छा बर्ताव करें, मुंह से कुछ भी बात निकालें, सोच समझ के निकाला जाता है कि हम मुंह से निकाल रहे हैं ये बात आगे या फिर सामने वाले को कैसे लगेगा, या फिर आगे चल के इस बात का क्या असर होगा, या फिर हमें इतने जिन जितने दिन भी हम रहे हैं रहे हैं सबसे मीठे बोल बोले, अच्छी बातें करें तो अच्छा लगता है। कुछ लोग होते हैं ना कि बड़ा अपने आप आपा में रहते हैं, अहम में रहते हैं, बड़ा घमंड करते हैं, मुंह से कुछ भी निकाल देते हैं, किसी को भी कुछ भी बोल देते हैं, ये नहीं समझते हैं। मतलब कुछ भी बोलने से पहले थोड़ा सा सोचा जाता है कि मैं बोल क्या रही हूँ, मेरे मुंह से निकल क्या रहा है, आगे आगे इंसान को दुख देगा या फिर कभी भी कुछ भी हो सकता है। जीवन का कोई भरोसा नहीं है, कब किसे क्या हो जाए। तो थोड़ा सा अगर हम इस बात का ध्यान रहे तो अच्छा अच्छा रहेगा, हमारे लिए ही अच्छा रहेगा। तो कुछ भी मतलब भगवान ने हमें, ईश्वर ने जो जितने भी दिन दिए हैं हमें हमें सबके साथ अच्छे से रहना चाहिए, अच्छे बर्ताव बोलना चाहिए, या फिर किसी से हमारी भाषा ही कड़वी है तो फिर ज़्यादा बोलना ही नहीं चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। तो देखिए, मैं ऐसा इसलिए बोल रही हूँ कि हमारे मतलब मोहल्ले में ही और हमारे देवर जी लगते हैं जिनकी अचानक से डेथ हो गई है और बहुत दुखद घटना हुई है। मैं आप सभी से कई दिनों से बताना चाह रही थी, लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं आप सभी से क्या बताऊं और कैसे बताऊं, ये मुझे नहीं समझ में, बोलूँ तो क्या बोलूँ, क्या बताऊं, मुझे ये भी समझ में नहीं आ रहा था। फिर मैंने सोचा आज मुझे आप सब, आज मैं बताऊंगी आप सभी को। तो मतलब मैं अभी याद कर रही हूँ तो मेरे रोम रोम खड़े हो रहे हैं, मुझे रोना आ रहा है। हालांकि इस बात को हुए तीन से चार दिन हो गए हैं, लेकिन फिर भी लेकिन फिर भी क्या कहूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं बोलूँ क्या। मेरे रोम रोम खड़े हो रहे हैं, मतलब दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, अजीब सा लगता है, धक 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 सा, अजीब सा डर सा हो जाता है मन में, एक जैसे डर सा बैठ जाता है ऐसा। और वो हमारे देवर जी लगते थे, हमारे ही थोड़ा सा उनका घर दूर है हमारे मोहल्ले से, लेकिन हमारे घर में उनका आना जाना था। और मैंने उनके साथ एक रील्स वीडियो भी बनाई है। आप सभी, मैं रील्स वीडियो का मैंने सोचा स्क्रीनशॉट लेके आप सभी के साथ लगा दूं, तो मैं स्क्रीनशॉट लगा ले दे रही हूँ, आप लोग देख लीजिएगा उनको।
तो देखा दोस्तों आप सभी ने, मैंने स्क्रीनशॉट इनका लगा दिया है और मैंने इंस्टा पे इनका ब्लॉग भी डाला हुआ है। जब सामने वाली चाची जी जा रही थी कहीं तो उस समय मैंने रिकॉर्ड किया था, लेकिन क्या पता था उस समय कि क्या होने वाला है क्या नहीं, और मैं क्यों ये ब्लॉग शूट कर रही हूँ ये भी मुझे नहीं पता था। और मैंने, वो मेरे देवर जी हैं, तो बस हम हम दोनों की मस्ती चल रही थी जब मैंने ये रील्स वीडियो बनाया था। तो चाची तैयार हो रही थी तो ये पहले से आ गए थे, हमारे घर के सामने खड़े थे और अक्सर आते जाते रहते थे, कई बार आया जाया करते थे। तो मैं हमेशा कहती थी कि आप मुझे भी ले चलो, गाड़ी से घुमा दो, नई नई गाड़ी तुमने निकलवाई है। हाँ भाभी बिल्कुल सिखाएंगे। तो जब उस दिन ये आके हमारे दरवाजे के पास खड़े थे तो उस दिन मैं बोली थी कि चाची तैयार हो रही थी, अपना सामान वगैरह निकाल रही थी, तो मैं बोली थी कि चलो मुझे भी गाड़ी से घुमाओ। और ये जो इनकी गाड़ी है ना, इनको हम लोग नवाबों की सवारी बोलते हैं, तो हमारे यहाँ इन इस गाड़ी को यही बोलते हैं। तो मैं बोल रही थी कि चलो अपनी गाड़ी नवाबों की सवारी जो है ना, मुझे भी चलाना सिखा दो, मैं भी चलाना सीखूंगी। मतलब मस्ती हो रही थी देवर और भाभी में। तो कह रहे हाँ भाभी चलो बिल्कुल सिखाऊंगा, बैठो बैठो भाभी बैठो। तो मैं इनकी गाड़ी पे बैठी भी थी, ब्लॉग में आप सभी ने देखा होगा, और हैंडल वगैरह मैं पकड़ी थी। तो मुझे जैसे ही मेरे कोई सामने से आ गए थे, ससुर जी हैं या कोई और है मुझे याद नहीं आ रहा अभी ठीक से। तो मेरे मोहल्ले में आप सब देखती होंगी कि कोई नहीं है, मतलब जेंट्स में कोई नहीं रहता है मोहल्ले में। तो जो लोग रह सब बाहर रहने वाले हैं, परदेश में रहने वाले हैं। तो मेरे ससुर जी और बाबा ससुर रहते हैं, तो वो उनका दरवाज़ा थोड़ा सा दूसरी साइड है, तो यहाँ पे उनका आना जाना नहीं रहता है। तो पूरा मेरा मोहल्ला सूना सूना सा रहता है और हम लेडीज़ लेडीज़ रहते हैं और यहाँ पे कोई नहीं रहता है। तो इसलिए मैं मस्ती कर रही थी उनके साथ कि मुझे भी चलाना सिखा दो। तो बस बैठ गई थी मैं उनकी गाड़ी पर, सामने से मैं देखी कि कोई आ रहा है तो मैं जल्दी से गाड़ी से उतर गई। तो बोल रहा था भाभी क्यों उतर गई हो, चलो चलाओ ना, क्यों उतर गई हो। तो मैंने कहा नहीं अभी चाचा लोग आ गए, मैं नहीं चलाऊंगी, बस मस्ती कर रही थी तुम्हारे साथ। तो उस टाइम मैंने रील्स भी बना लिया था इनके साथ, एक रील्स बनाई थी मैंने और एक ब्लॉग भी मैंने तैयार किया था। तो जिस टाइम पे मैंने सुना, बाप रे इतनी बड़ी बड़ी दुर्घटना हो गई कि मैं बता नहीं सकती। तो देखिए इनके साथ क्या हुआ, इनको अचानक से करंट लग गया था। इनकी जो गाड़ी थी ना, यही इनकी दुश्मन बन गई थी, इनकी जान की प्यासी बन गई थी वही गाड़ी। तो वो गाड़ी ना चार्ज, मतलब उसको लाइट से चार्ज किया जाता है। तो ये गाड़ी चला के आए थे शहर से और नहाने धोने के बाद लाइट आ गई तो ये लगाने लगे गाड़ी को चार्जिंग में। और बात ऐसा था ना कि इस दिन इनके घर में छोटा मोटा फंक्शन था, सत्यनारायण की भगवान की इनके यहाँ पूजा थी, इनकी चाची के लड़के का बर्थडे था, लड़की का। तो बहुत सारे रिश्तेदार आए थे, इनके घर के लोग सब लोग उसी में बिजी थे। और ये क्या किए, शहर से आए गाड़ी चला के, नहाने धोने के बाद जब लाइट आ गई तो गाड़ी को चार्जिंग में लगाने लगे। उसी टाइम इसको लाइट मार दी और किसी का भी ध्यान नहीं गया, कोई भी नहीं था। लाइट मार दी और मतलब ये इनकी डेथ भी हो गई, किसी को पता ही नहीं चला। अचानक से शायद किसी ने देखा, मुझे जहाँ तक जानकारी है, क्योंकि हमारा घर इनके घर से काफ़ी दूर है। तो मतलब हैं, हमारे अपने हैं, तभी इतना दुख हो रहा है। और तब किसी को पता चला तो कोई आके देखा जब तक में सब कुछ हो गया। तो यही कहते हैं कि कब क्या हो जाए, कब क्या ना हो, कोई कोई जीवन का कोई भी भरोसा नहीं है। एक पल हम यहाँ हैं, अगले क्षण कहाँ हो, कोई पता ही नहीं होता। और उसी दिन इनका मतलब सब कुछ कर दिया गया था, क्रियाक्रम जो भी था सब कुछ कर दिया गया था। और इनके बड़े पापा बाहर रहते थे, उन्हें भी मतलब इतनी गर्मी थी हमारे यहाँ पाँच छः दिन से इतनी गर्मी है कि जानलेवा गर्मी है, ये सोच लीजिए। और मतलब सब लोग इतना तहलका मच गया था, कोहराम मच गया घर में, तो फिर जल्दी जल्दी सब कुछ कराना पड़ा। लेकिन मैं जब रील्स वीडियो देखती हूँ ना, ब्लॉग देखती हूँ, तो मुझे ज़रा सा भी महसूस ही नहीं होता कि इनके साथ मतलब ऐसा कुछ हुआ है। लेकिन असलियत तो वही है कि अब ये नहीं रहे इस दुनिया में। और मैं वॉइस ओवर करते समय बहुत सारी बातें आपको बता डाली हूँ। मैं देखिए ब्लॉग की शुरुआत मैंने जब से की थी, ये देखिए अभी तो ब्लॉग हमारा ये पुराना देख रहे हो आप सभी, वॉइस ओवर तो मैं आज कर रही हूँ। और हम मैं बनाने जा रही थी सतुआ, तो ये सतुआ बनाने की विधि चल रही है सुबह से, आप लोग जो देख रहे थे। पहले चने को भिगो के मैं सुखवाई थी, फिर सूख गया था तो उसे हम भार में झुकवाने के लिए, भार झुकवाने के लिए बोल रही हूँ, भार में, भार जब दिखता है ना तो वहाँ पे भुनवाने के लिए चना और बेर्रा दोनों चीज़ भुनवाई थी। फिर उसके बाद ले गई थी चाची के घर में, जब मैं मूसर से काट रही थी ना ताज़ा ताज़ा उसे ले गई थी मैं काटने के लिए, ताकि जो बेर्रा का थोड़ा बहुत है ना उसमें गंदगी निकल जाए। तो वो की, फिर गलती मैंने ये कर दी, चना और बेर्रा में दोनों एक में मिला दी, और चना मुझे दरना था इस तरीके से, ये देखिए चकरी में, चकरी में चना को दरना था। तो मैंने पहले कभी सतुआ बनाया ही नहीं, मम्मी पहले बनाया करती थी, मैंने कभी गौर ही नहीं किया। तो मैं क्या काम की, चना और बेर्रा दोनों को एक साथ मिला दी। मिलाने के बाद जब बाद में मुझे याद आया, माही के पापा भी बोलने लग गए इसको दरोगी नहीं क्या? मैंने कहा हाय राम, मैंने इतनी बड़ी गलती कर दी, अब बेर्रा को कैसे निकालो। तो फिर चाल के बेर्रा को अलग निकाली हूँ और चने का, चने को सुखवा के फिर मैं इसको दरी हूँ। और भुना हुआ चना है जो मैं दर रही थी, अभी जो मैं फटक रही हूँ तो ये भुना हुआ चना है। अब इसकी सारे जो है, जो भी इनका था सारा काम प्रोसेस सीरियल बाय सीरियल मैंने कर दिया है। अब इसमें क्या करवाना है, इसको मैं फटक दूंगी, साफ़ कर दूंगी, इसके छिलके अलग कर दूंगी और चने के जो दाल निकलेंगे और बेर्रा दोनों को एक में कर रही हूँ अभी। और बस इसको मुझे अब भिजवाना है चक्की पे। तो जीरा मैंने भून के रख लिया है, इसमें मैंने डाला है जीरा, अभी नहीं घर ले जाके डालूँगी। आ, मैंने मंगवा लिया है जीरा भून के। कुछ लोग काला नमक डालते हैं जिनको आ, नमक से खाना पसंद होता है, तो हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको चीनी से खाना पसंद है, मुझे भी ज़्यादातर चीनी में खाना पसंद है। माही को पापा को नमक वाला अचार वाला पसंद है। तो सबका अपना अपना तरीका है खाने का, जिसको जैसे अच्छा लगता है वैसा खाता है। तो इसलिए मैंने काला नमक नहीं डाला, जीरा डाल दिया है, पेट के लिए भी अच्छा होता है और गर्मी में सतुआ खाना चाहिए।
तो इसलिए मैंने बनवा लिया। फ़र्स्ट टाइम मैं बनाई हूँ, पहले मैं कभी नहीं बनाई हूँ। मम्मी मेरी बनाया करती थी और मेरी सासू माँ भी बनाया करती थी, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम खुद से बनाई हूँ तो इसलिए मुझे ठीक से पता नहीं था। अब मुझे सब कुछ पता हो गया, कभी भी बना सकती हूँ। तो ये देखिए चना और बेर्रा मेरा दोनों इस तरीके से रेडी हो गया। तो अब इसे चक्की पे ले जाना है और आज के व्लॉग को ख़त्म करती हूँ। मिलूँगी आप सभी को कल के नए व्लॉग में। Thank you, bye bye. बच्चों को देखिए ड्रम में घुसे हुए इनकी मस्ती चल रही है यहाँ पे।